हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर करूंगी आप सभी के साथ में Pinwheel Lollipop बनाने की बिल्कुल नई यूनिक recipe, जिसे आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि अगर आपने इसे एक बार खा लिया तो आप समोसा कचौड़ी पकौड़े सब भूल जाएंगे। ये इतनी ज़्यादा मज़ेदार होती है और बनाने में बहुत आसान है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ में ये बनकर तैयार होती है, तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए कैसे बनाना है सीख लेते हैं। सबसे पहले हमें लेनी है यहाँ पे कॉर्नफ्लावर, जो कि मैंने दो टेबल स्पून लिया है। इसी के साथ मैं यहाँ पे रिफाइंड फ्लोर यानी कि मैदा ले रही हूँ दो टेबल स्पून ही। इसमें हमें आधे छोटे चम्मच नमक डालना है, साथ ही हमें इसमें चिली फ्लेक्स यानी कुटी हुई मिर्च डालनी है आधे छोटे चम्मच। और अब इसमें हमें थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डालना होगा, जिससे फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। बहुत थोड़ा सा ही मैंने डाला है। और अब इसमें मैंने आधा कप पानी डाला और पानी डालकर मैं इसे बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ, जिससे इसमें कोई भी लम्स या गांठें नहीं पड़े। बहुत अच्छे से मिल जाने के बाद में हमारी इस तरह की पतली कंसिस्टेंसी की स्लरी हमारी बनकर तैयार हो गई है, जो कि हमें साइड पे बनाकर रख लेनी है। तो सबसे पहले आप इसे बनाकर साइड पे कर लें। नेक्स्ट स्टेप में हमें लेना है एक फिर से बोल, जिसमें हमें तकरीबन दो कप लेना है मैदा, और यहाँ पे आप चाहे तो एक कप आटा और एक कप मैदा भी ले सकते हैं। अब इसमें हमें कलौंजी डालनी है थोड़ा सा, जिससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। आप चाहे तो अजवाइन भी डाल सकते हैं। इसमें थोड़ा नमक डालिए, तकरीबन एक छोटे चम्मच, और दो छोटे चम्मच तेल डालिए। अब इसमें हमें बहुत अच्छे से मोयम कर देना है इस तरह से कि ये थोड़ा सा कलर चेंज कर ले अपना। उसके बाद में इसमें हमें गुनगुना पानी डालना है और गर्म पानी से हमें इसे गूँथ लेना है। बस इतना पानी गर्म होना चाहिए कि आपका हाथ बर्दाश्त करे और आप इसे अच्छे से ईज़िली गूँथ पाएँ। देखिए हमारा डो लग गया है और बहुत ही अच्छा सा मीडियम सॉफ्ट सा हुआ है। बहुत ज़्यादा भी सॉफ्ट नहीं गूँथना है हमें, ना ज़्यादा हार्ड गूँथना है। तो ये डो हमारा जब अच्छे से लग गया है तो हमें इसे तकरीबन पाँच मिनट के लिए साइड पे रखना होगा। तो डो को लगाकर साइड पे रख दें। और अब ले लेते हैं हम आलू, जो कि मैंने तीन चार लिया हुआ आलू मीडियम लार्ज साइज़ का, जिन्हें मैंने गरम गरम ही छील लिया है। और अब मैं इनको मैश कर ले रही हूँ। तो इस तरह से फोक से आप इजीली मैश कर पाएंगे, आप चाहे तो ग्रेटर से भी ग्रेट कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा आलू बिल्कुल अच्छे से मैश हो गया है, इसमें कोई भी लम्स नहीं है, क्योंकि हमें बिल्कुल अच्छे से बारीक टुकड़ों में टूटा हुआ आलू चाहिए था। अब इसमें हमें दो बड़े चम्मच चॉप्ड अनियन डालना है। इसी के साथ हमें इसमें हरा धनिया डालना है, बारीक कटी हुई अदरक डालनी है, अदरक का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है। हरी मिर्च और जो मिर्चें लाल हो जाती हैं वो मैंने डाली हैं। साथ ही इसमें गाजर डालूंगी मैं, और इसमें हमें अब टेस्ट के मुताबिक नमक डालना है एक से आधे छोटे चम्मच। साथ ही इसमें काली मिर्च का पाउडर आधे छोटे चम्मच और भुना कुटा ज़ीरा पाउडर एक छोटे चम्मच। अगर आपको इसको और भी चटपटा फ्लेवरफुल बनाना है तो इसमें काला नमक और चाट मसाला ज़रूर डालिएगा, या चाहे आप तो अमचूर पाउडर वगैरह भी डाल सकते हैं। ये देखिए मैंने आलू में ये सारी चीज़ें डाल दी हैं फ्रेंड्स। आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें कुछ और भी चीज़ें जो आपको अच्छी लगती हैं वो डाल सकते हैं, जैसे पनीर वगैरह। तो अब यहाँ पे देखिए हमने इसमें डाल दिया इसे और डालकर साइड पे कर लिया। अब वापस से अपने डो को चेक कर लेते हैं, जो कि पाँच मिनट से रेस्ट हो रहा था और डो हमारा बहुत अच्छा सॉफ्ट हो गया है। तो जितना मैंने यहाँ पे डो बनाया है ना फ्रेंड्स, इसमें आपकी दो बराबर साइज़ की लोइयाँ बन जाती हैं। तो देखिए हमारी लोई को ले लेना है और इस तरह से दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लेना है।
तो फ्रेंड्स, ये नाश्ता ना बहुत आसान है। आप शाम के टाइम में इसे चाय के टाइम पे बहुत ही ईजिली से बना सकते हैं। बहुत आसान recipe है तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए, हमारा डो जब इस तरह से मैंने दो पार्ट्स में डिवाइड कर लिया, उसके बाद में मैंने इसको एक बोर्ड पे ले लिया है। थोड़ा सा सूखा फ्लावर लगा रही हूँ और इसे हमें बेल लेना है। बिल्कुल बड़ा, पतला और अच्छे से बेलना है, जिससे हर तरफ इवन साइज़ का बेलेगा। ये देखें, मैंने जितने बड़ा बोर्ड है ना उतना बड़ा बेल लिया है इसे, बिल्कुल पतला थिन शीट जैसा बेला है। तो आपको भी इसी तरह से, क्योंकि लोई बड़ी होती है, बिल्कुल बड़ा सा ही बेल लेना है और एक ही साथ में ना आपके बहुत सारे नाश्ते बनकर तैयार हो जाएंगे। तो अब हमें क्या करना है, पिज़्ज़ा कटर ले लेना है और इसे हमें कट कर लेना है। आप चाहे तो नाइफ़ से भी कट कर सकते हैं। इस तरह से लंबा लंबा हमें वर्टिकल लाइन इसमें डाल देना है। ये देखें, इस तरह से ये कट हो गया है। और अब हमें आलू की स्टफिंग लेनी है जो कि हमने बना कर रखी थी। बहुत थोड़ा सा तकरीबन एक चम्मच लीजिएगा और इसको ना इस तरह से रोल बना लीजिएगा। हाथों पे बस इस तरह से फोल्ड करें इसे और इस तरह से इसमें डाल दें। तो जो आपने लाइंस कट करी है ना, उसके एंड्स पे आपको इसे रख देना है। तो देखिए, हर बार बॉल्स बनाना है और इसको हर एंड पे रख दिया मैंने। अभी हमें एक एंड से जिस तरफ बॉल्स बनाकर रखे हैं वो रोल रोल कर कर आलू को उस साइड से हमें फोल्ड करना है और इसको रोल घुमाते हुए ऊपर तक आना है। पूरा पूरा अच्छे से रोल कर देना है फ्रेंड्स। तो अंदर में आपको आलू की फ्लेवर मिलेगी जो कि बहुत ही अलग तरह से हमने बताई है, बहुत टेस्टी चटपटी सी है। और साथ ही जो हमने क्रस्ट बनाया है उसमें हल्का सा मोयम डालते हैं तो बिल्कुल खस्ता हो जाता है और समोसे जैसा लगता है। तो यहाँ पे देखिए, इसी तरह से बना देने के बाद में इसमें हमें बीच में टूथपिक डालना है, जिससे ये बहुत ज़्यादा ईजिली आप सर्व करते टाइम, खाते टाइम बहुत आसानी होगी और फ्राई करते टाइम भी बहुत ही अच्छे से ये ईजिली फ्राई होगा, क्योंकि बीच में इंप्रेशन डाल दिया हमने। अभी इसी तरह से सारे रोल हमें प्रिपेयर कर लेने हैं फ्रेंड्स। तो ये देखिए, सारे बेहतरीन से हमारे Pinwheel Lollipop रोल बनकर तैयार हो गए हैं। तो इसी तरह से ये वह तो पूरा बना लिया और अब जो दूसरी लोई बची है ना, उसका दूसरे तरह से बनाते हैं। आप चाहें तो दोनों में से जो आपको बेटर लग रहा है, इजी लग रहा है, वो आप ट्राई कर सकते हैं। मैंने आपके लिए दोनों बनाया है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मैंने उसी तरह से बड़ा और पतला बेल लिया। जितना बड़ा बोर्ड है ना उतना बड़ा बेल लीजिएगा, या फिर आप फ्लैट सरफेस पे भी इसे बेल सकते हैं। और अब इसके ऊपर जो बची हुई आलू की स्टफिंग है ना, वो डाल दीजिए और देखिए पूरा अच्छे से स्प्रेड कर दीजिएगा। जितनी बड़ी थिन शीट आपने बनाई है उसके ऊपर पूरा लगा दीजिएगा। और क्योंकि ये नाश्ता बच्चे भी बहुत शौक से खाते हैं तो फ्रेंड्स यहाँ पे ना आप उनके लिए टमाटो केचप भी अप्लाई कर सकते हैं इसके ऊपर। जैसा मैंने यहाँ पे एक से दो बड़े चम्मच डाला है और पूरा अप्लाई कर दिया, अच्छे से स्प्रेड कर दिया। आप चाहे तो इसके ऊपर हरी चटनी वगैरह भी चाहें तो डाल सकते हैं, जो आपको अच्छी लगती हैं। मैं यहाँ पे एक और नई चीज़ डाल रही हूँ जो कि है इसमें अमूल की चीज़। ये वाली ब्लॉक मैंने ली है और ये प्रॉपर इस तरह की क्यूब में आती है जो कि आप ईज़िली इसमें डाल सकते हैं। तो ये नाश्ता आपका और भी ज़्यादा मज़ेदार, चीज़ी बन जाएगा, क्रिस्पी कुरकुरा तो होता ही है। तो यहाँ पे देखें ये चीज़ ब्लॉक मैंने ले लिया है। अब हमें बारीक वाला ग्रेटर लेना है और इस ग्रेटर से हमें ना हमारे चीज़ को ग्रेट कर लेना है। इस तरह से पूरा जो आपने शीट्स बनाया उसके ऊपर आलू लगाया, साथ ही केचप लगाया, उसके ऊपर ये पूरा चीज़ आप इस तरह से ग्रेट कर दीजिए। आप चाहें तो यहाँ पे कोई भी चीज़ जो आपको अच्छी लगती है, जैसे प्रोसेस मोज़रेला, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो अगर आपके पास में चीज़ नहीं हो तो आप पनीर भी ले सकते हो फ्रेंड्स। अभी यहाँ पे देखिए मैंने चीज़ को ना टैप कर कर दबा दिया है जिससे ये स्टिक हो जाएगी आलू के ऊपर और अब इसे हमें इस तरह से कट कर लेना है। तो फिर से वही तरीका जैसे हमने पहले काटा था, लेकिन उससे ये थोड़ा पतला पतला हमें काटना है और इस तरह से लंबी लंबी लाइंस ड्रॉ कर देनी है। आप चाहे तो नाइफ़ से कर लें या फिर बेहतर जिससे आपको लग रहा है वैसे कर लें। मैंने पिज़्ज़ा कटर से किया है। और अब देखिए हमने ना साइड्स को उठाते हुए फोल्ड करते जाना है और रोल बना लेनी है। इससे क्या होगा ना, पूरी एक प्रॉपर लेयर बन जाती है और जो साइड्स में आपको आलू का स्टफिंग लगे वो बीच में ही डाल दीजिएगा और थोड़ा दबा दीजिएगा। इस तरह से देखिए रोल कर कर उठाते जाएँ और पूरा एक इस रोल को फिनिश कर दें रोल करते हुए। तो ये आपका बन गया ना बेहतरीन सा Pinwheel Lollipop. तो यहाँ पे फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा मज़े का ये नाश्ता बनता है। आप चाहे तो बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं ये और बहुत ही मज़े से खाएंगे। आप चाहे तो इसमें अपने मनपसंद की कोई भी सब्जियाँ डाल सकते हैं, कोई भी चीज़ जैसे पाव भाजी या सांभर का भी आप इसमें फ्लेवर दे सकते हैं फ्रेंड्स, अगर आप चाहें तो, अगर आपको अच्छा लगता है तो। देखिए यहाँ पे हमारे सारे Pinwheel Lollipop इस तरह से ही आपको बना लेने हैं फ्रेंड्स। तो बस इसी तरह से रोल करते हुए इसके अंदर हमें ना टूथपिक पियर्स कर देना है, जिससे ये देखने में बड़ा प्यारा लगता है। तो देखिए मैंने इसी तरह से सारे लॉलीपॉप बनाकर तैयार कर लिया है और ये Pinwheel Lollipop एक बार आपको ज़रूर ट्राई करनी है क्योंकि ये बहुत ही आसान और सिंपल recipe है और मज़े की लगती है। अभी जो हमने स्लरी बनाकर रखी थी फ्रेंड्स, वो देखें इस तरह से ना जम जाती है और उसके ऊपर पानी आ जाता है। तो हमें क्या करना है, इसको मिला लेना है फिर से और इस तरह से मिला लेने के बाद में वापस ये पहले जैसा ही हो गया, क्योंकि कॉर्नफ्लावर की ऐसी जो स्लरी बनती है ना फ्रेंड्स, वो ठंडी जब थोड़े टाइम इसको रख देते हैं तो ऐसे ही हो जाता है, पानी ऊपर आ जाता है। इसीलिए आप पानी को फिर से मिला मिला लीजिए और कॉर्नफ्लावर अच्छे से रेडी हो जाएगा। उसके बाद में आपको एक एक Pinwheel Lollipop लेना है और इसमें ड्रॉप कर देना है। इस तरह से ड्रॉप कर कर इसको डुबोए रहने दीजिए, जिससे जो ऊपर की जो पूरी आलू की स्टफिंग जो हमने लगाई है ना, उसके ऊपर इसकी कवरिंग आ जाए और जब हम इसे फ्राई करें तो ये ऑयल ऑयल में खुले नहीं। तो बस यहाँ पे हमें शैलो फ्राई करना है, जिसके लिए मैंने तेल लिया और इस तरह से मैंने बिल्कुल मीडियम आँच पे इसे डाल दिया है। डाल कर बहुत अच्छे से सिकने दिया है दो तीन मिनट तक। उसके बाद में फ्लेम हाई करी है। इन केस अगर आपका फ्लेम हाई है फ्रेंड्स तो आप लो कर लीजिएगा, मैंने मीडियम फ्लेम पे ही डाला था। और अब यहाँ पे देखें बहुत अच्छे से इसकी साइड चेंज कर दे रही हूँ क्योंकि एक साइड से गोल्डन से हो गए हैं ये और प्रॉपर तरह से सिकने भी चाहिए। तो इसी तरह से आपको सेक लेना है। बेसिकली इसको थोड़ा टाइम लगेगा सिकने में, लेकिन ये जब सिक जाएगा तो बहुत अच्छा कलर भी आएगा और मज़े का फ्लेवर भी देगा। तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ईजी, सिंपल और अच्छी सी recipe है।
तो देखिए फ्रेंड्स, गोल्डन प्यारा सा कलर आने लगा है। मैंने तकरीबन सात आठ मिनट से इसको फ्राई कर लिया है। अगर स्टार्टिंग के पाँच छः मिनट आप मीडियम फ्लेम पे करेंगे तो एंड में एक दो मिनट आप इसको हाई फ्लेम पे फ्राई कर लीजिएगा, जिससे कलर जो है ना बहुत प्यारा आ जाएगा और ये क्रिस्पी गोल्डन से हो जाएंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, बिल्कुल कुरकुरा मज़ेदार टेस्टी सा नाश्ता हमारा बनकर तैयार हो गया है। तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करें। ये Pinwheel Lollipop बहुत ज़्यादा मज़े का लगता है और जब आप इसे बनाएंगे तो सच में समोसा भूल जाएंगे, ये इतनी मज़ेदार है। स्टफिंग बहुत कमाल की है और बहुत ही टेस्टी लगती है फ्रेंड्स। तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें और कैसी बनी मुझे ज़रूर बताइएगा। ट्राई करते हैं तो अपने वैल्यूएबल फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। देखें कितनी स्पाइरल शेप में बिल्कुल प्यारी सी लग रही है, तो एक बार तो इसे ज़रूर ट्राई करें। अच्छी लगी वीडियो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलूंगी मैं नेक्स्ट टाइम एक नई धमाकेदार ज़बरदस्त recipe लेकर। तब तक अपना और अपनी फैमिली का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, दुआ में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.